चिल्ड्रन, मैंने आपको सी तक रीडिंग करवाया था। आज हम डी से रीडिंग करेंगे। Okay, let's start. Look here, D for dog, D for dog. Okay, dog का मतलब होता है कुत्ता। ओके, नेक्स्ट है D for duck, D for dolphin, D for doll. ये डी से बनने वाले वर्ड है। ओके, ये डी से बनने वाले वर्ड्स है। ओके ओके, डॉग का मतलब होता है कुत्ता, डक का मतलब होता है बतख एंड डॉल्फिन का मतलब होता है मछली। और ये मछली कहाँ मिलती है? समुद्र में। ओके, नेक्स्ट है हमारा डॉल। डॉल आपके पास भी होंगी। डॉल का मतलब होता है बच्चों गुड़िया। ओके, नेक्स्ट है E. E for engine, E for engine. ये पिक देख रहे हो ना, ये पिक रेलगाड़ी की है। ओके, और रेलगाड़ी किससे चलती है? इंजन से। ओके, ई से और वर्ड्स भी बनते हैं जैसे egg, eye and elephant. Okay, egg का मतलब होता है अंडा, आई का मतलब होता है आँख, एलिफेंट का मतलब होता है हाथी। ओके बच्चों, अब हम रिवीजन करेंगे ए से ई तक। Okay, what is this? This is apple. A for apple, A for ant, A for abacus, A for aeroplane. Okay, B for ball, B for boy, B for butterfly and B for bird. Okay, next है हमारा C. C for cat, C for camel, C for car and C for cap. Okay, D, D for dog, D for dog. Okay, D for duck, D for dolphin and D for doll. Okay, next है E. E for engine, E for egg, E for eye and E for elephant. Okay, next video में बच्चों इससे आगे पढ़ेंगे। Okay, thank you.